Hello the students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज आज हम लोग करने वाले हैं क्या? आज हम लोग देखने वाले हैं एक और इंटरेस्टिंग political science का चैप्टर जिसका नाम है the end of bipolarity. इस चैप्टर में आप लोगों को इतना मजा आने वाला है, इतना मजा आने वाला है, बस पूछो मत। तो बिना टाइम वेस्ट करें आइए स्टार्ट करते हैं। आप सबका स्वागत करता हूं मैं अड्डा 247 पर, जो कि आप लोगों के लेकर आता है बहुत सारे important important educational related videos, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत सारे नोटिफिकेशंस, बहुत सारे अपडेट्स, और आप सबकी हेल्प करता है आपके मार्क्स को रेज करवाने में और आपके एग्जाम को क्लियर करवाने में। तो आइए करते हैं start, the end of bipolarity. तो सबसे पहले यही समझते हैं कि बाइपोलैरिटी है क्या चीज, है ना। हुआ क्या था, हमारे पास वर्ल्ड वॉर टू हो गई थी और वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो जाती है 1945 में, और वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद हमारे पास दुनिया में दो सुपर पावर्स निकलते हैं, एक जिसका नाम है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और दूसरा जिसका नाम है यूएसएसआर। यूएसए के बारे में तो हमें पता है, इसको हम लोग अमेरिका के नाम से जानते हैं, लेकिन ये यूएसएसआर क्या है? यूएसएसआर इसकी फुल फॉर्म है the Union of Soviet Socialist Republics. Sir ये था क्या? लेकिन ये एक ग्रुप था पंद्रह कंट्रीज का, फिफ्टीन कंट्रीज का एक ग्रुप है यूएसएसआर। इसमें एट यूरोपियन कंट्रीज है और सेवन एशियन कंट्रीज है, ठीक है। और ये सारे के सारे एक ही आइडियोलॉजी पे चल रहे हैं जो कि है सोशलिज्म, ठीक है। इसके साथ साथ इन पंद्रह कंट्रीज में से जो सबसे बड़ा कंट्री है उसका नाम है रशिया। रशिया यानी कि दुनिया में दो सुपर पावर है, एक यूएसए, दूसरा यूएसएसआर, ठीक है। और ये जो यूएसएसआर है ये यूएसए को चैलेंज कर रहा है और यूएसए यूएसएसआर को चैलेंज कर रहा है। दोनों एक दूसरे को चैलेंज कर रहे हैं कि दुनिया में सबसे बड़ा सुपरस्टार यानी कि सबसे बड़ा सुपर पावर कौन है, यूएसए या यूएसएसआर, ठीक है। लेकिन हमारे चैप्टर का नाम क्या है? End of bipolarity. Bipolarity क्या है वो तो अभी तक हम लोग देखा ही नहीं। हम लोगों ने ये देखा कि दुनिया में दो सुपर पावर्स है, एक तरफ है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और दूसरी तरफ है यूएसएसआर, ठीक है। यानी कि दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है, हाँ कि ना। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूं कि दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है, इस वजह से क्योंकि ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, दो हिस्सों में बांट दिया, ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, वेस्टर्न वर्ल्ड पूरा के पूरा सपोर्टर था यूएसए का, और ये जो ईस्टर्न वर्ल्ड है it was the supporter of It was a supporter of USSR. किसका सपोर्टर था ये? यूएसएसआर का। यानी कि दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है, यानी कि दुनिया के दो खंबे हो गए, दो पोल्स हो गए। इस वजह से हम लोग ये कह सकते हैं कि ये दुनिया बाइपोलर वर्ल्ड है। It was a bipolar world. Bi का मतलब क्या? बाई का मतलब दो, पोलर का मतलब क्या? दुनिया के दो पोल्स बन गए, हाँ कि ना। आधी कंट्रीज यूएसए को सपोर्ट कर रही है, आधी कंट्रीज यूएसएसआर को सपोर्ट कर रही है। और क्या चल रहा है, इन दोनों के बीच में एक टसल चल रहा है, एक कंपटीशन चल रहा है, एक आर्म्स रेस चल रही है, एक ऐसी रेस चल रही है जिसमें दोनों के दोनों पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि भाई सामने वाले से मैं ज्यादा पावरफुल है ना। तो इसका मतलब वर्ल्ड वॉर टू तो 1945 में खत्म हो रहा है, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद 1945 से लेकर 1991 तक एक कंपटीशन चलेगा, एक कंफ्लिक्ट चलेगा, एक आर्म्स रेस चलेगी, एक टसल चलेगा यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। और इसी टाइम पीरियड को हम लोग कहते हैं कोल्ड वॉर। इसी टाइम पीरियड को हम लोग क्या कह रहे हैं? Cold war. यानी कि कोल्ड वॉर वो टाइम पीरियड था जब यूएसए और यूएसएसआर डायरेक्टली तो आपस में नहीं लड़ेंगे, बल्कि इनडायरेक्टली ये लोग क्या करेंगे, वॉर करेंगे। इनडायरेक्ट वॉर का मतलब क्या? इनडायरेक्टली ये लोग दुनिया को ये दिखाना चाहेंगे कि यूएसए ये दिखाएगा कि यूएसएसआर से मैं ज्यादा पावरफुल हूं और यूएसएसआर ये दिखाएगा कि यूएसए से मैं ज्यादा पावरफुल हूं। ठीक है, इसी टाइम पीरियड को हम लोग कहते हैं कोल्ड वॉर। यानी कि कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में, यानी कि 1945 से लेकर 1991 तक का जो टाइम पीरियड था, इसमें एक कंपटीशन चल रहा था, दुनिया का अकेला सबसे बड़ा सुपर पावर कौन बनेगा। ठीक है, चैप्टर का नाम है हमारे the end of bipolarity. यानी कि इस चैप्टर में हम लोग देखने वाले हैं कि इन दोनों में से जीता कौन, इन दोनों में से वो सुपर पावर कौन बना जो कि दुनिया पे अकेला डोमिनेंट होकर रूल करने वाला है आगे। ठीक है, आइए देखते हैं। Introduction, the Berlin Wall, it was toppled by the people in 1989। अब क्वेश्चन ये है कि ये बर्लिन वॉल क्या है। देखिए होता क्या है, दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई थी, ईस्टर्न वर्ल्ड और वेस्टर्न वर्ल्ड में, हाँ कि ना। लेकिन यहां पर एक कॉन्टिनेंट है जिसका नाम है यूरोप, और ये जो यूरोप था ये भी दो हिस्सों में बटा हुआ था। अब क्वेश्चन ये है कि यूरोप दो हिस्सों में कैसे बटा हुआ है। यूरोप दो हिस्सों में ऐसे बटा हुआ है कि Eastern Europe was the supporter of USSR और Western Europe was the supporter of USA. ठीक है, मतलब यूरोप में हम लोगों को डायरेक्ट डिवीजन दिख रहा है किसमें, ईस्टर्न वर्ल्ड और वेस्टर्न वर्ल्ड का, हाँ कि ना। इसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या हो रही है, यूरोप का एक देश है, ये देखिए ये यूरोप है, दो हिस्सों में बांट दिया। यूरोप का एक देश है जिसका नाम है जर्मनी। जर्मनी खुद दो हिस्सों में बटा हुआ है, जर्मनी खुद दो हिस्सों में बटा हुआ है। जो ईस्टर्न जर्मनी है, it was the supporter of USSR, और जो वेस्टर्न जर्मनी है, it was the supporter of USA.
इसके साथ साथ और कॉम्प्लिकेशन करते हैं। जर्मनी की कैपिटल क्या है? जर्मनी की कैपिटल थी बर्लिन, जो कि ईस्टर्न जर्मनी में पड़ती है। यारा ये रही क्या? Berlin. It was the capital of it was the capital of Germany, लेकिन पड़ रही है ईस्टर्न जर्मनी में। बर्लिन भी दो हिस्सों में बटी हुई है। The capital of Germany itself is divided into two parts. ठीक है, कैसे? ये अब मैं बना रहा हूं बर्लिन। बर्लिन भी दो हिस्सों में बटा हुआ है। Eastern Berlin was the supporter of USSR और Western Berlin was the supporter of USA. इसका मतलब इसका मतलब दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है, यूरोप दो हिस्सों में बटा हुआ है, जर्मनी में दो हिस्सों में बटी बटी हुई है और जर्मनी की कैपिटल बर्लिन भी दो हिस्सों में बटी हुई है। हर जगह पे जहां पर वेस्ट लिखा आएगा यानी कि वो यूएसए का सपोर्टर है, और हर जगह पे जहां पर ईस्ट लिखा आएगा यानी कि वो यूएसएसआर का सपोर्टर है। Got it? चलिए आगे देखते हैं। अब सीन क्या है कि इस बर्लिन, ये जो बर्लिन है इसके बीचों बीच एक दीवार बना दी जाती है। इसी दीवार का नाम है बर्लिन वॉल। इसी दीवार का नाम क्या है? Berlin wall. क्वेश्चन ये है कि ये बर्लिन वॉल बनाई कब जाती है? तो ये जो बर्लिन वॉल है ये बनाई जाती है 1961 में। लेकिन हमारा चैप्टर क्या बता रहा है सबसे पहली लाइन कि बर्लिन वॉल को तोड़ा गया 1989, यानी कि हमारे पास दो क्वेश्चन के आंसर आ गए। पहला क्वेश्चन कि बर्लिन वॉल कब बनाया गया, तो Berlin Wall was constructed in 1961। दूसरा कि बर्लिन वॉल को टॉपल कब करा गया या तोड़ा कब गया, तो it was toppled in 1989। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन है कि ये बर्लिन वॉल बनाई क्यों जा रही है, तोड़ी क्यों जा रही है। ठीक है, तो उसको हम लोग थोड़ा सा आगे समझते हैं, फिर हम लोग दोबारा से पीछे आएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से बर्लिन है। ठीक है, बर्लिन का जो ईस्टर्न हिस्सा था ये किसको सपोर्ट कर रहा था? तो बर्लिन का ईस्टर्न हिस्सा सपोर्ट कर रहा था यूएसएसआर को, और बर्लिन का वेस्टर्न हिस्सा सपोर्ट कर रहा था यूएसए को, आगे ना। लेकिन मैंने बनाई जर्मनी, जर्मनी में मैं बना रहा हूं दो हिस्से, eastern Germany, western Germany. Eastern Germany में यहां पर पड़ता था बर्लिन, और बर्लिन के भी दो हिस्से, ईस्टर्न बर्लिन यूएसएसआर का सपोर्टर और वेस्टर्न बर्लिन यूएसए का सपोर्टर, आगे ना। और इसी वजह से, क्योंकि ये बाकी पूरी की पूरी जगह किसके सपोर्टर है? यूएसएसआर की है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ वेस्टर्न बर्लिन किसका सपोर्टर है? ये ये वाला हिस्सा किसका सपोर्टर है? ये सपोर्टर है यूएसए का। इसी वजह से इसके चारों तरफ एक दीवार बना दी जाती है और इसी दीवार का नाम है, इसी दीवार का नाम है क्या? The Berlin wall. कितनी लंबी दीवार है, आइए देखते हैं। इसी दीवार का क्या नाम है? Berlin wall. देखिए ये वाली, I hope आप लोगों को दिख रही होगी। इसी दीवार को हम लोग क्या कहते हैं? बर्लिन वॉल। ठीक है, ये जो बर्लिन वॉल है कब बनाई गई थी? 1961। आइए देखते हैं कितनी लंबी है। तो बर्लिन वॉल 155 किलोमीटर लंबी थी, 96 माइल्स जो थी ये बड़ी थी, है ना। और वेस्टर्न बर्लिन को चारों तरफ से घेर रही थी।
ठीक है, अब दूसरी चीज क्या है, इसको तोड़ा जा रहा है। इसको तोड़ा जाने का मतलब क्या है, इसको कब तोड़ा गया, इसको 1989 में तोड़ा जा रहा है, आगे ना। और इसको तोड़ने का मतलब कि बर्लिन वाले लोग कह रहे हैं कि भैया अब कोई वेस्ट बर्लिन नहीं, कोई ईस्ट बर्लिन नहीं, सिर्फ एक ही बर्लिन होगा यहाँ पर, बर्लिन। ठीक है, अच्छा पीछे आते थोड़ा सा, इधर देखिए, अब ये कह रहे हैं the Berlin Wall was the greatest symbol of Cold War. Paper में क्वेश्चन आता है कि what was the greatest symbol of Cold War, तो कोल्ड वॉर का सबसे बड़ा सिंबल था द बर्लिन वॉल। क्यों? क्योंकि बर्लिन वॉल बनाने से हम लोगों को ये पता चल रहा है कि यूएसए के सपोर्टर्स और यूएसएसआर के सपोर्टर्स एक दूसरे को अलग दिखाना चाहते हैं। इससे हमें यह पता चल रहा है कि दोनों की आइडियोलॉजी अलग है, दोनों की सोच अलग है और दोनों सुपर पावर्स के बीच में कंपटीशन चल रहा है बहुत ज्यादा तगड़े लेवल का। ठीक है, आगे देखिए क्या बता रहा है ये, This dramatic event was followed by an equally dramatic and historic chain of events that led to the collapse of the second world and the end of the Cold War. अब क्वेश्चन ये है कि ये सेकंड वर्ल्ड क्या है। ये बोल रहा है कि कोल्ड वॉर के बाद, कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में बर्लिन वॉल तोड़ दी गई 1989 में, और जैसी बर्लिन वॉल टूट गई उसके बाद में बहुत सारे ऐसे इवेंट्स हो, हो, होंगे जिसकी वजह से सेकंड वर्ल्ड टूट जाएगी। अब क्वेश्चन है कि सेकंड वर्ल्ड क्या है। इधर देखिए, हमारे पास दो दुनिया थी, एक ईस्टर्न वर्ल्ड, एक वेस्टर्न वर्ल्ड। ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, यानी कि जहां पर डोमिनेंस है यूएसए का, जहां पर लोग यूएसए के सपोर्टर्स है, इसको हम लोग बोलेंगे फर्स्ट वर्ल्ड। क्या बोलेंगे हम लोग इसको? First world. और जो ईस्टर्न वर्ल्ड है, जहां पर लोग हैं यूएसएसआर के सपोर्टर्स, इसको हम लोग बोलते हैं सेकंड वर्ल्ड। हमारी पीपीटी हमें बता रही है क्या कि बर्लिन वॉल सबसे बड़ा सिंबल था कोल्ड वॉर का, और दूसरी चीज ये बता रहे हैं कि बर्लिन वॉल के टूटने पे सेकेंड वर्ल्ड खत्म हो गया, यानी कि यूएसएसआर खत्म हो जाएगा। मतलब ये जो रेस चल रही है यूएसए और यूएसएसआर के बीच में, इसको जीतने कौन वाला है? इसको जीतने वाला है यूएसए, और हारने कौन वाला है? यूएसएसआर हार जाएगा और टूट जाएगा 15 अलग कंट्रीज में, और 15 न्यू इंडिपेंडेंट कंट्रीज बन के उभरेगी। ठीक है, वो कैसे होगा वही हम लोगों को इस पूरे के पूरे चैप्टर में पढ़ना है। ठीक है, इसका मतलब क्या है? बर्लिन वॉल का टूटना, बर्लिन वॉल के टूटने के बाद बहुत सारी चीजें होगी और यूएसएसआर भी टूट जाएगा, और हम लोगों को पता लगेगा कि यूएसए अकेला डोमिनेंट सुपर पावर बनकर अब दुनिया पे वर्चुअली राज करने वाला है। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। बर्लिन वॉल देख लिया आप लोगों ने, ये देखो ये पूरी की पूरी बर्लिन वॉल है। कह सकते हैं हम लोग कि ये ईस्ट बर्लिन है, वो वेस्ट बर्लिन है, और डिवाइडेड थी ये। ठीक है, आगे आते हैं। The collapse of the second world and the end of the cold war, इसको समझते हैं। Germany divided after the second world war was unified. ये बोल रहा है कि बर्लिन वॉल टूटने की वजह से क्या हुआ, तो ये बोल रहा है कि जर्मनी जो थी उसको दो हिस्सों में डिवाइडेड थी, ईस्टर्न जर्मनी, वेस्टर्न जर्मनी, हाँ कि ना। जब कोल्ड वॉर खत्म हो गया, यानी कि यूएसएसआर जब खत्म हो गया, यूएसएसआर का टूटना मतलब सेकेंड वर्ल्ड का टूटना, सेकेंड वर्ल्ड का टूटना, और सेकेंड वर्ल्ड का टूटने का मतलब क्या है, यूएसए अकेला सुपर पावर बच गया, बन गया। यानी कि, यानी कि जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद से जो कंपटीशन चल रहा था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में कि कौन बड़ा सुपर पावर है, उस कंपटीशन में यूएसए की हो गई जीत, यूएसएसआर की हो गई हार। ये बोल रहा है कि Germany which was divided of the second world war, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो जर्मनी डिवाइडेड थी ईस्टर्न जर्मनी में और वेस्टर्न जर्मनी में, क्योंकि यूएसएसआर हार गया, इस वजह से अब ये क्या हो जाएगी, ये दीवार टूट जाएगी बीच की, और अब इसको सिर्फ और सिर्फ अपन जर्मनी बोलेंगे, क्योंकि जर्मनी अब हो रही है यूनाइटेड या यूनिफाइड, ठीक है। मतलब यूएसएसआर के हारने की वजह से, टूटने की वजह से, खत्म हो जाने की वजह से, सेकेंड वर्ल्ड के खत्म हो, हो जाने की वजह से सबसे पहली चीज जो हुई वो क्या हुई, जर्मनी यूनिफाइड हो गई, ठीक है। दूसरा क्या बोल रहा है, the eight East European countries that were part of the Soviet bloc replaced their communist governments in response to mass demonstration, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। ये देखिए, ये है दुनिया, दो हिस्सों में बांट दिया, ये है यूएसएसआर, और इस यूएसएसआर के आठ यूरोपियन कंट्रीज क्या था, इसी का पार्ट था यूएसएसआर का, ठीक है। लेकिन जब यूएसएसआर ये आइडियोलॉजिकल वॉर हार जाएगा यूएसए से, तो जीतेगा कौन, यूएसए जीतेगा। और ये जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज है, ये सब लोग बोलेगी कि अब हमें चाहिए इंडिपेंडेंस, हमें चाहिए आज़ादी, और अब हम लोग छोड़ के जा रहे हैं किसको, सोवियत ब्लॉक को। सोवियत ब्लॉक मतलब क्या, सोवियत यूनियन को छोड़कर जा रहे हैं, सोवियत टीम को छोड़कर जा रहे हैं, सोवियत ब्लॉक को छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि इसका नाम सोवियत यूनियन है, हाँ कि ना। हम इसको क्या बोल सकते हैं, यूएसएसआर बोल सकते हैं, या बोल सकते हैं क्या, सोवियत यूनियन। यूएसएसआर बोलो, सोवियत यूनियन बोलो, एक ही बात है, ठीक है। आइए क्या बोल रहा है, the Soviet Union stood by as the Cold War began to end, not by military means but as a result of mass actions by ordinary men and women. ये बोल रहा है कि यूएसएसआर या सोवियत यूनियन टूटा कैसे, ये बोल रहा है सोवियत यूनियन या यूएसएसआर वॉर की वजह से नहीं टूटा, क्योंकि वॉर तो हुई नहीं है, है ना। यूएसए और यूएसएसआर कभी आपस में डायरेक्टली तो लड़ेंगे नहीं, है कि ना, क्योंकि तभी तो इसको कोल्ड वॉर बोला जाता है, कोल्ड वॉर का टाइम पीरियड। लेकिन फिर यूएसएसआर क्यों टूटा, यूएसएसआर टूटा क्योंकि ऑर्डिनरी पीपल सेटिस्फाई नहीं थे। यूएसएसआर टूटा क्योंकि ऑर्डिनरी लोग क्या कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे गवर्नमेंट्स के खिलाफ, ठीक है, क्योंकि वो सेटिस्फाई नहीं थे, क्योंकि उनकी इच्छा ही पूरी नहीं हो रही थी, क्योंकि उनके डिजायर्स पूरे नहीं हो रहे थे। Eventually the Soviet Union itself disintegrated, और ये सोवियत यूनियन इवेंचुअली क्या हो जाती है, डिसइंटीग्रेट हो जाती है, टूट जाती है पंद्रह अलग अलग कंट्रीज। और यही थीम है हमारे इस चैप्टर की। आइए देखते हैं क्या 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 है। ये देखिए, ये पूरा के पूरा यूएसएसआर है, ठीक है। ये यूएसएसआर की सबसे बड़ी कंट्री है जो आप लोगों को रेड में दिख रही है, इसी को हम लोग रशिया बोलते हैं, ठीक है, ये जो आठ कंट्रीज आप लोगों को दिख रही है, ठीक है, ये वो आठ कंट्रीज है जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज है जो यूएसएसआर का पार्ट है, और ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज है जो यूएसएसआर का पार्ट है, है ना। मतलब सेवन सेंट्रल सेवन एशियन कंट्रीज और एट यूरोपियन कंट्रीज मिलकर बनता था क्या, मिलकर बनता था यूएसएसआर, यूएसएसआर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए जरा, कुछ इस तरीके से बर्लिन वॉल तोड़ी जा रही है, ये कुछ फोटोज है हमारे पास, ठीक है। कुछ इस तरीके से लोग क्या कर रहे हैं, बर्लिन वॉल को तोड़कर जर्मनी को यूनाइटेड बना रहे हैं, ठीक है। आगे आते हैं, What are we going to study in this chapter. इस चैप्टर में हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, तो इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे कि सोवियत सिस्टम क्या था, है ना, यूएसएसआर क्या था, इसको ढंग से समझेंगे हम लोग। सोवियत यूनियन के लीडर्स को देखेंगे, कौन से कौन से लीडर्स आए थे सोवियत यूनियन के, क्या सोवियत यूनियन इतना स्ट्रांग था कि वो यूएसएसआर को, यूएसए को हरा सकता था, उसके बारे में देखते देखेंगे। क्या सोवियत यूनियन के लीडर्स में उतना दम था, उसके बारे में देखेंगे। कौन से लीडर ने क्या गलती करी, उसके बारे में देखेंगे हम लोग। गोर्बाचेव एंड द डिसइंटीग्रेशन देखेंगे। Mikhail Gorbachev was one of the leader of USSR, ठीक है, उनके बारे में देखेंगे। और इन्हीं के टाइम पीरियड में यूएसएसआर टूटना स्टार्ट हो जाएगा, तो इनकी गलतियां क्या है वो उसके बारे में देखेंगे हम लोग। Why did the Soviet Union disintegrate, Soviet Union टूटा क्यों, ये हम लोग देखने वाले हैं। फिर टाइमलाइन देखेंगे हम लोग सोवियत यूनियन के टूटने की, कि सोवियत यूनियन किस तरीके से टूटता चला गया। कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ डिसइंटीग्रेशन देखेंगे कि टूटने के बाद जो पंद्रह अलग अलग कंट्रीज बनी उनके ऊपर क्या बीती, वो देखने वाले हम लोग। Shock therapy in post communist countries देखेंगे हम लोग। शॉक थेरेपी का मतलब क्या है कि यूएसएसआर टूट चुका है, यूएसएसआर टूटने के बाद आ, उनकी जो हालत होगी, ठीक है, और एक ट्रांजिशन आएगा कम्युनिज्म टू कैपिटलिज्म की तरफ, ठीक है, तो उस टाइम पीरियड में क्या क्या प्रॉब्लम्स आई थी इन कंट्रीज को, उसके बारे में देखेंगे। कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ शॉक थेरेपी देखेंगे, टेंशन एंड कॉन्फ्लिक्ट्स देखेंगे। इंडिया और ये जो पंद्रह अलग इंडिपेंडेंट कंट्रीज है इनके रिलेशन को हम लोग देखेंगे। और फिर हम लोग फ्लैशबैक में देखेंगे India and the USSR, India का और यूएसएसआर का कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में कैसा कनेक्शन था, ये सारी की सारी चीजें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। कुछ एडिशनल टॉपिक्स भी पढ़ने वाले हैं हम लोग इसमें, तो ये सारी की सारी चीजें हम लोग करने वाले हैं। तो I hope कि अभी तक का सारा के सारा चीज आप लोगों को समझ में आई होगी। समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए बहुत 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 सारा प्यार। और ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर मैं मोइन पठान आप लोगों के सामने रोज बरोज आता रहूंगा। तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।